हेलो फ्रेंड्स, आप इस तरह की Applic वर्क डिजाइन्स बहुत ही आसान तरीके से अपने घर में दस मिनट में ही कर सकते हो। Bedsheet, cushion cover, table clothes या डाइनिंग मैट्स के लिए। इस वीडियो में मैंने बहुत ही इजी तरीका बताया है, तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह की वीडियोस की अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी दबा लीजिए। तो आप देख सकते हो मैंने पेपर का दो पीस लिया हुआ है। इसे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। पैटर्न को हम पहले पेपर पे ही ड्रॉ करेंगे। फोल्ड करने के बाद मैं यहाँ पर एक एप्पल का शेप दूंगी। अगर आपको ड्राइंग नहीं आती है तो आप बच्चों के पुराने ड्राइंग बुक्स में से इस तरह की फ्रूट्स और फ्लावर्स के डिजाइन्स ले सकते हो, वहाँ पर आसानी से मिल जाती है। ड्रॉ करने के बाद हम ड्राइंग के बाद हम इसे कटिंग करेंगे और इसके बाद हम दूसरी पेपर पर इसकी लीफ और स्टीम दोनों निकालेंगे। हमें अलग अलग पैटर्न्स के लिए अलग अलग कलर की कपड़े चाहिए होंगे। यहाँ पे मैंने सारे के सारे लेफ्ट ओवर पीसेस की ही यूज़ किया है, या फिर आप कतरन का जो टेलरिंग में से जो निकलता है वही पीसेस इस्तेमाल कर सकते हो। ये एप्पल का शेप आ गया और इस पीस में से मैं लीफ निकालूंगी और इसकी स्टीम को भी निकालूंगी। तो लीफ हमारा ग्रीन कलर का होगा और स्टीम को मैं ब्लैक कलर डालूंगी। इस तरह से सारे पीसेस कटिंग के बाद हम कपड़े पर कटिंग करेंगे। कपड़े को भी इस तरह से बीच में से फोल्ड करेंगे और पेपर पीस को भी फोल्ड करते हुए इस तरह से बिछाने के बाद इसकी बॉर्डर को बॉर्डर लाइन को ड्रॉ करेंगे। इसके बाद हम इसे कटिंग करेंगे। इस पीस को कटिंग कर लिया है। सेम इसी तरह से बाकी दोनों हिस्सों को भी निकालेंगे। ये हमारे तीनों पीसेस हम मैंने यहाँ पे कटिंग कर लिया है। सबसे पहले हम इनको अपनी पोजीशन पर रखते हुए इस तरह से सुई धागे से कच्चा करेंगे या फिर ग्लू से चिपकाएंगे। इसके बाद ही हम इस पर मशीन चलाएंगे। अब मशीन को सेट कर लेते हैं। इसके लिए मैंने सिलेक्टर को सी पे रखा है जो कि जिगजैग स्टिच है और लेंथ में लेंथ में रखूँगी नंबर वन पर, जीरो पर रखने से बहुत घना घना स्टिच आएगा। और बॉबिन की धागे को टू पर रखेंगे और धागा ब्लैक के लिए ब्लैक लेंगे और नीचे बॉबिन पे किसी भी कलर हम डाल सकते हैं। सबसे इस तरह से एक पेपर डालेंगे सबसे पहले और एक एक पीस करके ही हम करेंगे। नीचे पेपर और ऊपर इस तरह से कपड़े को बिछाने के बाद बहुत ही धीरे धीरे से हम मशीन को चलाएंगे। ये सिर्फ दस मिनट का ही काम है, तो इसके लिए हम इसे बहुत ही धीरे धीरे करेंगे। ब्लैक के लिए मैंने ब्लैक थ्रेड का इस्तेमाल किया है, रेड के लिए रेड, या फिर आप कॉन्ट्रास्टेड कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। पूरा हो जाने के बाद टक्स के लिए जो सिलाई लगाए थे हमने, इसे इस तरह से हम उतार देंगे। सेम इसी तरह से दूसरे पीस को भी हम पहले सुई धागे से टक करेंगे और इसके बाद इसकी थ्रेड्स को मैंने चेंज कर लिया है, अपनी पसंद की कलर का थ्रेड डाला है और पेपर बिछाते हुए सेम टू सेम इसी तरह से स्टिच करेंगे। सेम इसी तरह से लीफ को भी हाँ हम स्टिच करेंगे। पूरा होने के बाद आप इसे देख सकते हो। सेम इसी तरह से इसकी लीफ को भी यहाँ पर हम डालेंगे। कैसी लगी आज की ये वीडियो? अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you.